नमस्कार दोस्तों, मैं नरिशी आवलकर, प्राइम एकेडिम आप कैपिटल मार्केट में आपका स्वागत करता हूँ आज हम टाटा स्टील में ट्रेट दुमने की कुशिश करेंगे, टाटा स्टील में, तो लेट एस गो टो टाटा स्टील, पहले तो हम गराब देखेंगे टाटा स्टील का किस तरह से गराब चल रहे हैं, यह डेली कैंडल्स है, और आज की तारिक, मतलब यह 104.7 अप्रिल 23 की जो प्राइस है, वो 104.35 है, और जो हाइस्ट रजिस्टंस है इसका, 109 पर, तो हम 109 के बजाए 110 का हम कॉल चूज करेंगे, शौट स्ट्राइडल करने के लिए, शौट स्ट्राइंगल करने के लिए, और उसके बाद में, यह 100 पर बहुत ही स्ट्रॉंग सपोर्ट है, तो 100 ह यह हम पकड़ेंगे, पुट शाट करने के लिए, यहां का कॉल शाट करेंगे, यहां का पुट शाट करेंगे, और इस, क्योंकि यह जो प्राइस है, it is in between ब्रॉथ, तो इसका हम फायदा लेने के कोशिश करेंगे, तो हम यह भी देखेंगे, ओपन इंट्रेस्स का एनलेसिस कर लेके, अगर आपको ट्रेट करना है, और बेसिकली complex strategies लेने हैं, और short straddle या short strangle, यह बहुत ही unlimited loss वाले strategy रहती हैं, और profit वो minimum रहता है, मतलब minimum बोले तो हमें मालूम है कि maximum हमको कितना पैसा मिलने वाला है, लेकिन loss वो unlimited है, और इसके लिए it becomes very necessary for us to understand the open interest. So let us go to the, we'll go to the, so हम पहले 110 का call है, 110 के call की बात करते हैं, दिखे है, highest open interest है 2894, और addition in open interest is also 324, You'll see that, यह जो इतना open interest है किधर भी नहीं है, और current भाव है, यह 104.something, और यह जो है, ATM का call और ATM के put को open interest जादा ही रहता है, तो that is not a big thing, अगर हमको strangle करना है, तो हमको वो open, वो श्ट्राइक देखना है कि जिसमें सबसे ज़्यादा open interest है, अगर ATM देखना है call में, तो उसमें है सबसे ज़्यादा 110 को, तो we'll be shorting this 110 का call, similarly, अगर हम नीचे जाते हैं, तो 100 का, यह 100 का जो put है, इसमें highest open interest है, 1144 तो यह open interest है, और addition है उस price के basis पर किया है, और मैंने trade लिया, केबल मैंने analysis नहीं किया, I have taken the trade, I'll show my trade here, यह मेरे, मेरा accurate trade है, तो हमें यह भी मालूम है, जब हम call short करते या put short करते हैं, तो maximum उतना ही पैसा मेलेगा, तो मुझे एक रूपया 0.05 यह rate है, और lot size है 5,500, तो मुझे maximum यह 5,000 इधर मेलेगा, और maximum 4,000 इधर मेलेगा, बस इतना ही maximum मेलेगा, लेकिन अगर market यहां से बहुत नीक उपर चला जाता है, तो यह बहुत unlimited loss होगा, और यह नीचे जाता है बह unlimited loss होगा, लेकिन हम तो देखते रहेंगे न, ऐसा तो नहीं है कि हमने एक trade ले लिया, और यह 27 तारीक को expire ही है, तो 27 तारीक तक हम रुके रहेंगे, ऐसा तो नहीं होता है, तो हम ध्यान में ध्यान देते रहेंगे, कि मेरे को कहां close करना है, but according to me, this is a very good trade, और इसलिए मैंने यह trade लिया है, दुसरा भी रिजन है, मुझे यह trade क्यों लिया, क्योंकि देखो यह trade लिया, वागि गुरुवर को लिया है, साथ तारीक बोलिया है, I have taken this trade on the 6th, 6th of April, this trade was taken on 6th of April, resistance and this is a strong support, and we were exactly in between, so why not to take the short strangle, that is the idea, so let us, हा, यह जो trade है, यह जो date है, is date, so let us go further, and I will tell you, why this trade was taken, इसका maximum profit कितना रहेगा, यह मैं आपको बता देता हूँ, यह हमने call short किया, यह मैंने put short किया, आल्रेडी मैंने figure बना के रखा है, यह investment को 1175, market नीचे गया तो 5775, क्योंकि मैंने 1 रुपा 5 पैसे में लिया, और अगर उपर गया, तो 4400, क्योंकि मैंने 80 निया पैसे में, 80 निया पैसा मैंने लिया, so I have, what, I have pocketed this amount, so maximum profit 10,155, लेकिन unlimited रहेगा, बहुत अगर उपर चला गया है, यह बहुत नीचे चला गया तो, अभी हम देखते हैं, कि यह 109 रुपे में जाता है, मतलब यह जो हमारे 110 का जो कॉल आमने सेल किया, वहां तक जाता है, और वहां तक रुपता है, मतलब वहां जाने के बाद वह, यह जो फिगर से, up to the date of expiry, तो expiry तक 109 में रहता है, तो मुझे 10,175 का profit होगा, और अगर यह 100 तक रुपता है, मार्केट 104 से 5 से 100 तक चार टका गिरता है, फिर भी मुझे 10,175 रुपीज में लेगा, तो maximum मेरा जो profit है, वो है 10,175, यह इसका और दूसरा reason, why I have taken this rate, I am telling you, यह इसका हम theta देखते हैं, यह 110 का जो call मैंने बेचा, उसका theta है 5 नया बेचा, और, और सव का, जो मैंने बेचा, उसका भी theta है 5 नया बेचा, 6 नया बेचा, something है, so forget 6 नया बेचा, let us consider 5 नया बेचा, मुझे Friday का मिल गया, 5500 रुपय मैंने कुछ Saturday को मिल गया, और 5500 रुपय मुझे Sunday को मिलेगा, ठीक है, तो यह 3 दिन का पकड़ गये, 5500 के हिसाब से, देख हजार का तो profit मुझे ऐसे ही मिलेगा यहाँ पर, मिल जाएगा, सवाल ऐसा है कि मंडे को अगर gap up और gap down से open होगा, तो क्या होगा, देखो gap up से open होगया, तो call बढ़ जाएगा, और gap down से open होगा, तो food बढ़ जाएगा, यह इसमें जो मुझे loss होगा, यह loss से ज़्यादा, अगर मुझे थिटा का फाइदा मिलता है, तो मुझे टेंशन नहीं, यह एक रुपे से उपर open होगया, एक रुपे से डाउपन होगया, दो रुपे से निचे आगया, open होगया, I am talking about open, even 2 रुपे से उपर भी open होगया, 2 परसेंट अगर यहाँ उपर आया, नीचे, gap up, gap down से होता है, फिर भी, I will not have any problem in my position, और ऐसा भी मुझे अगर लगता है कि यह market रुखने का नहीं नाम ले रहा, तो मैं जो भी profit loss होगा, वो book करके लेके जाऊँगा, mostly ऐसा होगा, कि अगर उपर गया, तो मुझे put में फाइदा होगा, call में loss होगा, लेकिन ओर आल मुझे थोड़ा बहुत profit होगे ही मैं निकलूँगा, क्योंकि मैं ऐसा नहीं करूँगा, कि यह 110 तक रहा देखूँगा, या 100 तक रहा देखूँगा, ऐसा नहीं करूँगा, मैं इसके बीच में किदर भी close कर दूँगा, तो यह है short straddle, मैंने अलरेड़ी explain किया है, short straddle करने के लिए क्या क्या देखना है, सबसे पहले तो high liquidity देखनी है, और nearest strong resistance कुन सा है, nearest strong support कुन सा है, यह देखना है, और हम इस दोनों के बीच में है कि नहीं, वो देखना है, दोनों level के बीच में, और open interest analysis तो 100% देखना ही है किसी भी हालत में, if you don't study the open interest analysis, then don't trade in the options, strategy में मत काम कीज़ें, तो यह जो analysis था, वो 6 April का था, जैसे मैंने बताया, और यह बहुत ही अच्छा open interest है, बहुत ही strong support and resistance है on the basis of the open interest, बहुत ही ideal situation है, जैसे मैंने explain किया, यह इस तरह से trade banks है, या फिर बहुत छे shares है, highly volatile, state bank अभी इंडिया है, highly volatile है, पल में उपर चला जाता है, पल में नीचे आता है, तो यह volatile नहीं है, यह देखना है, monitoring हमारा monitor करना ही है, तो हमारा maximum loss profit है, वो हमारे धान में रखके हम इसको close करेंगे, तो दोस्तो, जैसे मैंने बताया, यह मेरा, यह सब information आपको मिलेगी, counter and theory हमारा different course है, उसके बाद में, यह मेरा YouTube channel है, प्राइम एकडेमी आप में जाईए, इसमें, यूटूब चानल को मैं यह बता देता हूँ, कि मैं sector analysis भी बिशबिश में करते रहता हूँ, मेरा काइना है कि defense sector बहुत ही आगे चला सकता है, और defense sector में यह बेल करके, भारत electronics मैंने एक example दिया, यह ज़रूर यह recent है, यह चे दिन के पहले, तीन दिन के पहले और यह pharmaceutical industry बहुत अच्छी है, और यह live trades है, यह सब live trades है, जैसे मैंने अभी जो live trade लिया, और मैं दिखा है, यह कुछ दो विक्स के पहले, यह reliance का है मेरे खाल से, नहीं, यह है HDFC का, तो यह बहुत ही अच्छे share से money management पर आपको बहुत videos मेलेंगे, और यह एक 90 years old मेरा student है, बहुत अच्छा trade करता है, बहुत successful trades है, यह खुद classes चलाते हैं, यह money management का यह course है, position saging का यह ज़रूर आपको यह करना है, read करना है, follow करना है, तो दोस्तों मैं अभी यहां रुखता हूँ, और यह जो अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है, तो इसको आप subscribe किजिए, share किजिए, और ज्यादा से ज्यादा लोगों के तरफ spread किजिए, और comments किजिए, comments करके आपको किस share पर, या किस style पर, या किस pattern पर, आपको information चाहिए, अगर options की कोई strategy है, उस पर आपको information चाहिए, तो comments पर आप लिखिए, मैं उस पर बात करूँगा, मैं 1991 से इस field में हूँ, मेरी सब information आपको यहां मेलेगी, अगर आप मेरे बारे में देखोगे, तो, and articles मैंने काफी articles लिखे, लोग सत्ता में, लोग सत्ता में मैंने बहुत articles लिखे, तो दोस्तो इसी सद्भावना के साथ मैं चाहता हूँ कि आपको आपका ट्रेप्स सक्सेस्ठल रहे हैं आप जाधा सब्स इसद्भावना के साथ दे बना से उसक्षापर आपका ऩ। थेंक यू